दोस्तों, क्या आपने सोचा है कि आज india इतनी बुरी तरीके से क्यों हार गई या टी ट्वेंटी का कप इसके अंदर से india क्यों बाहर हो गई? इसका क्या कारण है? कई बार लोग विश्लेषण करेंगे कि बैट्समैन का, कई बार लोग विश्लेषण करेंगे बॉलिंग का, कई बार लोग विश्लेषण करेंगे फील्डिंग का। नहीं दोस्तों, india अगर हारी है तो हमारे टीवी एंकर्स की वजह से, हमारे टीवी के कमेंट्री बताने वाले लोगों की वजह से। क्या आपने गौर किया है कितनी भयंकर तरीके से ये लोग बाल की खाल निकालते रहते हैं कि बॉलिंग के समय किसका हाथ कैसे घूम रहा है, कैसे जा रहा है, कैसे बॉल डाला जा रहा है, या हमारे बैट्समैन की वीकनेस क्या है, उसको कहाँ पे बॉल डालना चाहिए। और उसका जब ये विश्लेषण शुरू होता है तो विश्लेषण के दरमियान ही वो हमारा बैट्समैन आउट हो जाता है या हमारे बॉलर्स को विकेट्स नहीं मिलते हैं। और जैसे ही वो हमारा कमेंट्री बताने वाला बंदा बोलता है कि ये यहाँ पे डालना चाहिए, वहाँ पे डालना चाहिए, देखो सिक्सर जाएगा, फोर जाएगा, और ये वाकई में जाता है। तो मुझको तो डाउट आता है कि ये लोग क्या फिक्सिंग के अंदर इन्वॉल्व रहते हैं। अगर ये लोग फिक्सिंग के अंदर इन्वॉल्व भी नहीं रहते हैं तो क्या स्टार टीवी के जैसे एक विदेशी कंपनी या विदेशी ब्रॉडकास्टर्स क्या ऐसे कुछ किए हुए हैं कि जब जैसे ही ये हमारा worldcup डिक्लेयर होता है कभी भी, तो आप देखिए दिन रात 24 घंटा इतना विश्लेषण, इतना विश्लेषण, इतना विश्लेषण कि हमें शक आने लगता है, डाउट होने लगता है कि ये विश्लेषण करके ये विदेशियों को, दूसरी जो टीम्स हैं उन टीमों को ये लोग फीडबैक तो नहीं दे रहे हैं, उनको ज्ञान तो नहीं दे रहे, बहुत सारा ज्ञान दिया जा रहा है। और इससे विपरीत अगर दूसरे देशों की हमने टीवी चैनल्स देखे, दूसरे अगर टीमों को अगर हमने देखा तो वहाँ पे केवल सामने जो दिखता है उसी का विश्लेषण होता है, और हमारे यहाँ पे जो सामने नहीं दिखता है वो भी ग्राफिक्स के द्वारा इतना ज़्यादा दिखाया जाता है। इतनी कमज़ोरियाँ, आखिर में cricket प्लेयर्स जो होते हैं वो भी तो आखिर में इंसान हैं, हर एक इंसान की कुछ ना कुछ कमज़ोरी होती है। तो ये लोग ढूंढ ढूंढ के ढूंढ ढूंढ के वो कमज़ोरियाँ निकाल करके डालते हैं, और जिसका परिणाम क्या हुआ, जिसका परिणाम हमारी बॉलिंग अटैक जो है उसकी धार कम हो जाती है, क्योंकि बॉलिंग अटैक जो है वो सामने वाले को पूरा का पूरा पता चल जाता है। और आपने देखा कि आज एक भी विकेट, इतने बड़े हमारे बॉलर्स हैं, इतने सुंदर तरीके से खेलने वाले, इतना टेक्निकली एडवांस हमारे बॉलर्स हैं, बहुत टैलेंटेड बॉलर्स हैं, एक भी विकेट नहीं ले पाए। क्यों? क्योंकि हमारे कमेंटेटर्स की वजह से इतने मुंह में मेरी गाली आती है, मैं गाली नहीं देना चाहता, लेकिन आपके दिल और दिमाग में तो ज़रूर आती होगी। अगर ये लोग कहीं पे आपको मिलते हैं तो ज़रूर उनको पूछिए कि ये आप क्या करते हैं, जानबूझ करके क्या ये लोग आप इसके अंदर करते हैं कि जिसके कारण india हार जाता है। इसको हराने के लिए, इसका भयंकर विश्लेषण करने के लिए क्या आपको कुछ एक्स्ट्रा का पैसा दिया जाता है? मेरी मानो तो मुझको तो फुल डाउट है दोस्तों कि इन लोग को पूरा पैसा दिया जा रहा है, पैसा दिया जाता है विदेशों की टीम के द्वारा, लेकिन india को हराने का काम ये लोग भरपूर रीति से करते हैं। हमारे india की जो फील्डिंग लाइनअप हो गई तो फील्डिंग में हमारी क्या-क्या कमज़ोरी है, कौन-कौन से फील्डर के अंदर क्या-क्या कमज़ोरियां हैं, ये लोग इतना ज़्यादा विश्लेषण करेंगे और बिल्कुल with in five to ten ball के अंदर ही आपको पता चलेगा कि उस फील्डर के पास बॉल जाता है, क्या छूटेगी या उसका ध्यान नहीं होगा, कुछ भी। तो ये सब कुछ एक प्री प्लान्ड ऐसा कुछ लगने लगता है। तो क्या ये हो सकता है? और मुझको तो यकीन है कि ये लोग जो है ये विदेशों से कुछ सुपारी बजाते हैं, हमारे टेक्निकल एनालिसिस के अंदर इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा डीप में चले जाते हैं जिसका परिणाम ये हो जाता है कि india को मात खानी पड़ती है। आपने गौर किया होगा, नई टीम जब आती है या नए लोग जब ये टीम में शामिल होते हैं, चाहे india के चाहे आउट ऑफ india के, तो उनका विश्लेषण इतना ज़्यादा इन लोग के पास नहीं होता। फिर वो आयरलैंड की टीम हो सकती है या दूसरी कोई भी टीम हो सकती है, तो फिर वो लोग बहुत बेहतरीन ढंग से खेल लेते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि हमारे इंडियन प्लेयर्स का न जाने कितना सारा विश्लेषण, वो खाते क्या है, वो कौन से भगवान की पूजा अर्चना करता है, क्या करना चाहिए, इतना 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 ज़्यादा विश्लेषण, इतनी बार बार लगातार चौबीसों घंटा इसका विश्लेषण होता है स्टार टीवी के चैनल्स के ऊपर और दूसरे चैनल्स के ऊपर भी। तो मुझको तो ये लग रहा है कि ये पूरा का पूरा विश्लेषण इन लोगों ने बंद कर देना चाहिए। हैशटैग आप ज़रूर चलाइए कि ये कमेंटेटर जो है उनको हकाल दीजिए, ये कमेंट्री, इस प्रकार की कमेंट्री बंद होनी चाहिए, इस प्रकार का विश्लेषण बंद होना चाहिए। अगर आपने देखा 25 साल पहले, 30 साल पहले जब भी दूरदर्शन के ऊपर कमेंट्री होती तो कैसे नीट एंड क्लीन कमेंट्री, कोई विश्लेषण नहीं, कुछ भी नहीं, जो केवल सामने गेम चल रहा है उसका केवल वर्णन बताया जाता था। क्यों? क्योंकि प्रेक्षकों की जानकारी के लिए इतना ही होता था। लेकिन अभी, अभी के ये इतना ज़्यादा अपना नॉलेज दिखाने का काम करते हैं, तो इनका नॉलेज दिखाने का काम ये तुरंत बंद होना चाहिए। और पूरे india के cricket प्रेमी जितने लोग हैं उन्होंने ऐसे विश्लेषणों के ऊपर बंदी लानी चाहिए। Thanks a lot, धन्यवाद।